चलिए आज हम लोग बात करेंगे किसकी, Communication System के अंदर जो भी हमारे किसमें टू मार्क्स के अंदर क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनकी। तो इजी है, आराम से समझने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, एक्सप्लेन फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। ठीक है, तो एकदम आसान से आसान भाषा में समझना है, मतलब इसे कुछ भी नहीं है। देखिए, किसी को भी यदि किसी सिग्नल को या किसी इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरे जगह पर भेजना होता है तो हमको एक कैरियर की जरूरत पड़ती है। मान लीजिए आपके पास एक डब्बा है, ठीक है, उसको कहीं भेजना तो क्या करोगे, ट्रक से भेजोगे, टेम्पो से भेजोगे। तो उसी तरह किसी भी इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरे जगह भेजने के लिए हमको क्या होती है, कैरियर की जरूरत पड़ती है। मान लीजिए ये हमारा मैसेज है, ओके, इसको हमको भेजना है कहीं, तो इसके लिए हमको क्या होगा, कैरियर सिग्नल की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, इसके साथ इसको अध्यारोपित या क्या सुपरपोज करेंगे तो हमारा जो सिग्नल बनेगा यही हमारा क्या होगा, ट्रांसमिट होता है। तो कह सकते हैं ऐसे, when a modulating wave is superimposed on a high frequency carrier, ये हमारा, इसको हमको मॉड्यूलेट करना है, ठीक है, और ये हमारा क्या है, कैरियर है, okay, carrier wave in such a way that the amplitude of the modulated wave is same. अब इसके चूंकि हमारा क्या फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन है, तो यहाँ देखोगे फिगर में एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है, ये होता है ये हाइट, इसी को ना एम्पलीट्यूड कहते हैं। चलो यहाँ से नहीं कहते, यहाँ से कहते हैं, ओके। ये मैक्सिमम जो हाइट होती है उसको उसका एम्पलीट्यूड कहा जाता है। तो इस केस में जितना ये हाइट है वही हाइट यहाँ भी रहेगा, ठीक है, तो इसको कहते हैं सेम एम्पलीट्यूड के रहेंगे। और क्या कह रहा है, as that of a carrier wave but its frequency is varies in accordance accordance with the instantaneous value of the modulation wave. लेकिन इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वेरी करती है। अब यहाँ की बात करें तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, एक सेकंड में मान लो ये इतने चला, ठीक है, लेकिन क्या एक दो तीन चार पाँच चला, अब उतने ही टाइम में क्या ये पाँच चल पाया, एक दो तीन चार एक पाँच, इसमें कितना था एक दो, तो क्या दोनों में ये थोड़ा क्या है कम चला है। कह सकते हैं कि नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी का मतलब क्या होता है, number of cycle per unit time. तो यूनिट टाइम के अंदर यदि हम बात करते तो कितने कंप्लीट किया, एक दो तीन चार, और कह सकते हैं ये आधा चला गया साढ़े चार, और जबकि ये कितना कंप्लीट किया है, एक दो तीन चार पाँच, तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या हो गई, चेंज हो गई। यदि यहाँ से यहाँ की बात करें तो क्या देख रहे हैं, यहाँ ये इतने सारा चला है जबकि यहाँ पे सिर्फ दो बार ही कंप्लीट कर पाया। तो दोनों केस में क्या है, फ्रीक्वेंसी अलग अलग है, तो वो टाइम के रिस्पेक्ट में उसकी फ्रीक्वेंसी बदलती रहनी चाहिए और क्या होना चाहिए, उसकी एम्पलीट्यूड सेम रहना चाहिए। तो उस टाइप के मॉड्यूलेशन को क्या बोलते हैं हम लोग, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन is used कहाँ, वाइडली इन कहाँ पे, रेडियो कम्युनिकेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग में। तो इसका यूज कहाँ किया जाता है, रेडियो कम्युनिकेशन में। दूसरा हमारा ब्रॉडकास्ट करते हैं किसी चीज़ को, तो उसके लिए। तो उम्मीद है थोड़ा सा समझ में आया होगा कि सिंपल सा चीज़ है। फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का मतलब है कि उस ऐसे दो वेव्स को सुपरपोज करना है कि जिसके कारण उसका क्या होना चाहिए, हाँ उसकी फ्रीक्वेंसी बदल सक बदलती रहेगी टाइम के रिस्पेक्ट में, लेकिन उसका एम्पलीट्यूड नहीं बदलना चाहिए। तो वो हमारा क्या कहलाएगा, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, जैसे यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है। नेक्स्ट हमारा क्या है, what do you understand by the term analogue signal. ठीक है, 2018 में पूछा है, 2011 में क्या पूछा है, एनालॉग सिग्नल और डिजिटल सिग्नल दोनों में आपको वैल्यू बतानी है कि क्या है दोनों। तो हम दोनों को यहीं पे सॉल्व कर, कर देते हैं। A signal which which current and voltage varies continuously, मतलब यहाँ देख रहे हैं करंट और वोल्टेज जो है यहाँ इस टाइम पे इतना था, यहाँ पे इतना था, यहाँ पे इतना था, कंटिन्यूअसली ये चेंज हो रहा है। तो इस टाइप के सिग्नल को क्या बोला जाता है, एनालॉग सिग्नल। ओके, टाइम के रिस्पेक्ट में जैसे ये साइन कर्व को फॉलो कर रहा है, तो टाइम के रिस्पेक्ट में क्या है, ये इसकी वोल्टेज और करंट क्या हो रही है, बदलते रहती है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एनालॉग सिग्नल। ओके, लेकिन डिजिटल सिग्नल किसे कहा जाता है, जिसका करंट और voltage can take two discrete values is called digital signal. यहां देख रहे हैं सिर्फ दो ही वैल्यू दे सकता है, या जीरो देगा या ये देगा। तो नॉर्मली इसमें बाइनरी सिस्टम यूज किया जाता है, जीरो वन जीरो वन वाला सिस्टम। ठीक है, तो सिर्फ दो ही वैल्यू आ रहा है, यहाँ पे कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है, यहाँ पे दूसरा वैल्यू आ रहा है, यहाँ पे वापस से, यहाँ वापस से जीरो, यहाँ फिक्स जो यहाँ आया था वही वैल्यू यहाँ भी है। जैसे फाइव वोल्ट लिखा हुआ, जीरो वोल्ट लिखा हुआ, तो सिर्फ दो ही वैल्यू से पूरा कहानी चल रहा है। यहाँ कहीं भी ये नहीं हुआ कि जैसे इसके अंदर क्या था, यहाँ मान लो इसको आप फाइव माने तो ये पहले वाला क्या होता, फोर होता, यहाँ पहले वाला क्या होता, मान लिया थ्री होता, यही होता ना, और क्या होता। तो इस केस में हमारा क्या है, या तो आएगा तो फाइव आया, नहीं तो जीरो आया। जबकि इस केस में हमारा क्या है, जीरो भी आएगा, one two three four something something nothing, कुछ भी आ सकता है। तो डिजिटल का मतलब हमारा क्या हो गया, सिंपल सा, सिर्फ दो वैल्यूज के हिसाब से ये काम करेगा, जबकि एनालॉग क्या है, कंटिन्यूअसली वेरी करता रहेगा टाइम के रिस्पेक्ट में, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एनालॉग सिग्नल। लिखने के बाद आप दोनों डायग्राम बनाइएगा, दो नंबर तो मिलेगा ही। नेक्स्ट हमारा क्या है, explain modulation and write types of modulation. Modulation का मतलब क्या होता है कि हमारे पास जो सिग्नल है, जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है, उसको किसी कैरियर सिग्नल के ऊपर चढ़ा दिए और उसके उसी को क्या कहते हैं, मॉड्यूलेशन कहते हैं। जैसे ये हमारा क्या है, एक मैसेज सिग्नल जिसको हमको कहीं भेजना है, तो इसके लिए हमको एक कैरियर चाहिए जो इसको लेके जाएगा, तो हमारा क्या हो गया, कैरियर सिग्नल कराया। इस दोनों को एक साथ जोड़ के एक नया सिग्नल बना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मॉड्यूलेटेड सिग्नल कहते हैं, कह सकते हैं। तो ऐसे modulation is a phenomena of superimposing the low frequency base band message और information signal on a high frequency wave. अब हाई और लो लिखा है, इसका कैसे पता चलेगा? एक सेकंड में मान लो ये इतना चला, ये कितना चला, इतना ही चला ना, कंप्लीट किया मतलब एक वेव को कंप्लीट किया, जब इतना ही टाइम में ये कितना कंप्लीट कर लेता, दो वेव को कंप्लीट कर लेता, तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, एक सेकंड में ये दो बार कंप्लीट कर लिया, ये एक सेकंड में एक ही बार कंप्लीट कर लिया, इसकी फ्रीक्वेंसी हाई, इसकी फ्रीक्वेंसी लो। तो लो फ्रीक्वेंसी वाले को हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर सुपरपोज करने के बाद जो हमारा कहानी चला, जो घटना घटी, मतलब दुर्घटना हो रही है, उसी को क्या बोलते हैं, मॉड्यूलेशन। तो सुप्रीम superimposing the low frequency base band base band message और information signal on a high frequency wave. अब Objective में भी हमने बोला था कि हम तीन ही की बात करेंगे, नॉर्मली बुक्स तीन ही की बात करते हैं। तो ये तीन टाइप के हमारे होते हैं, पहला होता है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, दूसरा फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन और तीसरा होता है फेज मॉड्यूलेशन। तो ये तीन टाइप्स पूछा गया था और मॉड्यूलेशन क्या होता है वो पूछा गया था। तो उम्मीद है आपको समझ में आएगा मॉड्यूलेशन का मतलब क्या है, लो फ्रीक्वेंसी को हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर चढ़ा के भेज देना। तो ये चढ़ाने की मतलब कहते हैं हाई फ्रीक्वेंसी के ऊपर लो फ्रीक्वेंसी वाले को मिक्सअप करना या सुपरपोज करना क्या कहलाता है हमारा, मॉड्यूलेशन कहलाता है। फिगर बनाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट क्या है, एक्सप्लेन यूज ऑफ आयो, क्या लिखा हुआ है, ionosphere in communication system. Communication system में हमारा आयोनोस्फीयर का क्या यूज है? तो Communication System के अंदर हमारा क्या यूज है भाई, रेडियो वेव जो होती हैं क्या होती है, आयोनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट होकर वापस अर्थ तक आती है, सबसे बड़ा यूज तो यही है। नेक्स्ट हमारा क्या है, what is ionosphere, ionosphere क्या होता है? तो कह सकते हैं एट्टी अर्थ एटमॉस्फेयर के अर्थ सरफेस से 80 किलोमीटर के ऊपर का जो एरिया होता है उसी को हम लोग आयोनोस्फीयर कहते हैं, ठीक है। अब आपके बुक में कहीं भी 80 के जगह पे 60 या 100 हो सकता है लिखा हुआ, तो ये तो आपको फिगर दिख रहा है या डाटा दिख रहा है ये विकीपीडिया का है, तो भैया उस पर तो भरोसा कर ही सकते हैं, भले इधर उधर से ना करे। तो अलग अलग बुक अलग अलग डाटा लिखता है, उसके लिए झंझट नहीं पालना, किसी एक चीज़ को आपको लिखना है। तो यदि आप फिगर बनाते हैं देख सकते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक क्या बोला गया, आयनोस्फीयर बोला जा रहा है। तो कह सकते हैं a layer of the earth atmosphere above 80 kilometre from the surface of the earth is called ionosphere, ठीक है। 80 किलोमीटर से एबव से अर्थ सरफेस के 80 किलोमीटर के एबव का जो एरिया होता है उसी को क्या बोलते हैं, आयनोस्फीयर कहते हैं। The ionosphere is the part of the atmosphere that is ionized by किसके, सोलर रेडिएशन से। सोलर रेडिएशन के कारण ये क्या होते हैं, आयोनाइज हो जाते हैं। ये भी आप कहानी लिख सकते हो। और इसका कहाँ यूज होता है, it reflects and modify radio wave used for communication and navigation. Navigation और कम्युनिकेशन में जो हम लोग रेडियो वेव का यूज करते हैं उसको क्या कहता है, रिफ्लेक्ट करता है या कह सकते हैं मॉडिफाई करता है। तो ये छोटू सा फिगर बनाना चाहे बना ले, दो लाइन लिख दीजिएगा, दो नंबर तो पक्का वाला मिल जाएगा। 2017-14 में पूछे हुए हैं। दो टू थाउजेंड सिक्सटीन और टेन क्या कह रहा है, explain sky wave and space waves. ठीक है, explain any two of the following term, ground wave, sky wave और स्पेस वेव। तो हमको दो ही पूछ रहा है, हम तीनों को डिफाइन कर देते हैं, कौन जाने क्या पूछते। ठीक है, तो पहला हमारा ग्राउंड वेव का मतलब होता है कि जो अर्थ के सरफेस के कारण एक रिसीवर से, और ये हमारा क्या है, ट्रांसमीटर, तो इसमें ग्राउंड के सरफेस टू के अकॉर्डिंग यदि चलता है जो वेव, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ग्राउंड वेव। तो कह सकते हैं the wave which progress along the surface of the earth are called ground wave और सरफेस वेव। किसके अकॉर्डिंग रहता है ये हमारा, अर्थ के सरफेस के। ठीक है, the ground propagation is suitable for किसके लिए, लो और मीडियम फ्रीक्वेंसी के लिए। ये लो फ्रीक्वेंसी या मीडियम फ्रीक्वेंसी रहेगा उसके लिए अच्छा है, हाई फ्रीक्वेंसी के लिए ये काम नहीं करने वाला। तो आपको ऑलरेडी इसके बारे में फाइव नंबर में पूछे हुआ है कि भैया बताइए ग्राउंड प्रोपेगेशन क्या होता है। तो सेम यहाँ जो लिखे हैं इसी में थोड़ा सा चिपका देंगे। Method type of this method is called ground propagation. तो वहाँ की बात वहाँ करेंगे, सेम कहानी वहाँ भी पूछी गई है आपसे। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में थोड़ा सा आया होगा। सिंपल सा क्या है, प्रोग्रेस अलोंग किसके, सरफेस ऑफ the earth. तो हमारा क्या कहलाएगा, ग्राउंड वेव कहलाएगा, और इसी मेथड को क्या बोलते हैं, ग्राउंड वेव प्रोपेगेशन बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, स्काई वेव। स्काई वेव का मतलब क्या है कि ये गया बहादुर आयोनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट होके वापस से अर्थ पे आ जाता है। तो कह सकते हैं those radio waves which are reflected by the ionosphere of the earth and start coming back toward the earth. यहां से गया, आयोनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट हुआ और अर्थ की तरफ आ गया। This type of waves are called sky wave. ठीक है, इसकी फ्रीक्वेंसी की यदि हम बात करें तो इसकी फ्रीक्वेंसी 3 मेगाहर्ट्ज टू 30 मेगाहर्ट्ज तक होती है। अलग अलग बुक में बाबू अलग अलग लिखा हुआ है। ओके, तो एक जनरल केस में कह सकते हैं 3 megahertz to 30 megahertz तक इसकी फ्रीक्वेंसी होती है, जिसको हम लोग भेजने के लिए कितनी फ्रीक्वेंसी की, इस फ्रीक्वेंसी को यूज करते हैं। ओके, तो सिंपल सा है, स्काई वेव का मतलब ग्राउंड से गया, आयोनोस्फीयर से रिफ्लेक्ट हुआ, वापस जहां जाना चाहिए था वहां पहुंच गया, रिफ्लेक्शन का वापस अर्थ पर आना शुरू कर दिया। नेक्स्ट हमारा है स्पेस वेव। स्पेस वेव का मतलब क्या है कि सीधे वो क्या करेगा, ट्रांसमीटर से निकलेगा और जहां उसको पहुंचना है वहीं पहुंचना है उसको। मतलब यहां से हमारा क्या होगा, निकला और इसको कहाँ भेज दिए, सैटेलाइट तक। इसके बीच में कहीं भी इसमें कोई भी चेंज नहीं आया कि ये अपना डायरेक्शन बदल लिया, रिफ्लेक्ट हो गया, ऐसा कुछ कहाँ नहीं होता है। फिर ये सैटेलाइट से निकला, वापस से जहां इसको रिसीवर करना उसको रिसीव कर लिए। तो इसके अंदर आपका तीनों है, हमारा ग्राउंड वेव भी है, स्काई वेव भी है और स्पेस वेव भी है। तो कह सकते हैं the space wave are the radio wave of high, very high frequency that is between 30 megahertz to 300 megahertz, ठीक है, megahertz. The space wave can travel through atmosphere from transmitter antenna to receiver antenna, antenna, ठीक है, सीधे ट्रांसमीटर से रिसीवर एंटीना को ये कैच करेगा, बीच में कहीं भी कोई रिफ्लेक्शन वाली बात नहीं होती है। तो इसका फ्रीक्वेंसी याद रखेंगे आप, ठीक है। छोटा सा डायग्राम है, इस डायग्राम के अंदर आपको तीनों है, ग्राउंड वेव ये जा रहा है, ठीक है, ये हमारा कौन सा है, स्काई वेव आयनोस्फीयर के रिफ्लेक्शन के बाद, और ये हमारा क्या है, स्पेस वेव, सैटेलाइट तक गया, सैटेलाइट से वापस आ गया, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्पेस वेव। तो छोटा सा चीज है, ध्यान में रखेंगे। लास्ट ही टॉपिक है तो थोड़ा हुआ पूछ दिया, इक्का दुक्का पूछता है इसको, इस टॉपिक से पूछ दिया तो जरूर बनाइएगा। नेक्स्ट हमारा है state two factors by which the range of transmission of TV signal can be increase. अब इस टाइप का कहीं एंटीना देखे होइएगा आप, या क्या बोलते हैं टावर देखे होंगे, ठीक है, या इस टाइप का तो चांस कम है देखे होंगे, लेकिन मैक्स कुछ लोग देखे होंगे इस टाइप का भी एंटीना। तो इसके रेंज को कैसे बढ़ाया जा सकता है, टीवी ट्रांसमिशन का जो रेंज है उसको बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं? तो पहला चीज इसकी ऊंचाई को क्या करे, बढ़ा दे। दूसरा चीज इसकी फ्रीक्वेंसी को बढ़ा दे। तो क्या सकते हैं, by increasing the height of transmitting and receiving antenna. और दूसरा क्या है, increase the power of transmitting signal from TV station. इसके पावर को बढ़ा दिया जाए तो भी हमारा क्या हो जाएगा, दूर तक उसका रेंज बढ़ जाएगा। दूसरा चीज क्या हमारा, इस एंटीना के हाइट को बढ़ा दिया जाए तो भी हमारा क्या होगा, उसका रेंज बढ़ जाएगा। दो ही चीज पूछा था, बता दिए।
नेक्स्ट हमारा क्या, explain the following W W W और फैक्स। ऑलरेडी आपको फैक्स Objective में पूछ चुका है। डब्ल्यू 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 ऑलरेडी हम लोग सब लोग यूज करते हैं, शायद ही कोई बंदा ऐसा है जो डब्ल्यू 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 नहीं जानता है। तो डब्ल्यू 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 का मतलब क्या होता है, वर्ल्ड वाइड वेब। इसका काम क्या होता है कि इंफॉर्मेशन को एक जगह सबको क्या कहते हैं, कनेक्ट करवाना। तो कह सकते हैं सिंपल सा, in it one computer share with the किसके, other computer, many search engines are as Google, Yahoo etc search website. ये हमारा क्या एक सर्च Website की तरह वर्क कर रहा है और एक को दूसरे के साथ कनेक्ट करवाने का काम करता है। तो कह सकते हैं it one computer share with किसके, अदर कंप्यूटर, मतलब कनेक्ट करवाया। ये एक हमारा क्या है, डब्ल्यू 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 है, तो ये इसके साथ इसको भी कनेक्ट करवा सकता है और भी इंफॉर्मेशन अलग अलग बहादुरों को जिसकी जैसी जरूरत ये इसको कनेक्ट करवाते रहता है। उसी तरह हमारा फैक्स क्या होता है, फैक्स सिंपल सा short name of face smile. अब इसका काम क्या होता है, फैक्स मैक्सिमम लोग देखे होंगे, ऐसा वाला नहीं देखे होंगे, कमेंट करके पक्का बताइए कितने लोग ऐसा वाला मशीन देखे हैं। तो इसमें क्या होता है कि आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है, ठीक है, चाहे इमेज है, उसको आप एक जगह से स्कैन करते हो एक मशीन से, ओके, और टेलीफोन लाइन के थ्रू उसको भेजते हैं, और दूसरे जगह पे वैसा ही फैक्स मशीन होता है जो उसको क्या करता है, प्रिंट आउट निकाल लेता है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इस System को फैक्स वाला System कहते हैं। तो कह सकते हैं फिगर और of document is taken by one machine, जिसको फैक्स कहते हैं, एंड is send by किसके, telephone line on the other machine. एक मशीन से डॉक्यूमेंट्स को स्कैन किए, उसको सिग्नल बनाए, डिजिटल सिग्नल को टेलीफोन लाइन से दूसरे मशीन में भेज दिया, वहां से उसका प्रिंट आउट मतलब उसका निकल गया, भैया यहाँ क्या था वही वहां निकलेगा, जस्ट फोटोकॉपी। क्या रहा है, एक transmitting antenna at the top of the building has a height of 64 meter and height of receiver antenna is 81 meter. हमारे पास एक हाइट है किसका, अम, अ, किसका है, ए ट्रांसमिटिंग एंटीना। चलो ट्रांसमिटिंग एंटीना का हमारा हाइट दे के रखा है 64 मीटर, ओके, और हाइट ऑफ हमारा रिसीवर एंटीना का दे के रखा है कितना, 81 मीटर, ठीक है, इतना हमको दे के रखा है। क्या रहा है, what is the maximum distance between the two antenna for satisfactory communication in line of sight mode, ठीक है, रेडियस ऑफ अर्थ इतना दे के रखा है। चलिए आर की वैल्यू भी हमको दे के रखा है 6400 किलोमीटर। Objective में भी इस टाइप का एक क्वेश्चन बना है। चलिए मान लेते हैं ये हमारा एक क्या है, रिसीवर एंटीना है इस हाइट पे, और ये हमारा क्या है, एक ट्रांसमीटर है। ओके, तो इसका रेंज मान लो यहाँ तक है, यहाँ तक के बीच में कोई भी आएगा उसको क्या करेगा, ये सिग्नल प्रोवाइड करेगा। अब इस बहादुर का रेंज कितना होना चाहिए, यदि यहाँ तक इसका रेंज होता तो इस सिग्नल को ये पकड़ लेता, यही होता ना। तो ये दोनों मिलके जो रेंज बनाएगा, मतलब आर किसके लिए, ट्रांसमीटर के लिए, और किसका, आर रिसीवर के लिए। तो ये दोनों जो होगा वो हमको क्या देगा, कंप्लीट रेंज। ये यहाँ तक पहुंचा है और ये यहाँ से इसको रिसीव करने चला आया, तो टोटल रेंज कितना हो गया, R T plus R R. तो लिख सकते हैं रेंज बराबर R T plus R R. तो आर टी के लिए क्या लिखते हैं, आर का फॉर्मूला हमको पता है root under two R H, तो टू आर एच किसका, ट्रांसमीटर का, plus root under two R किसके लिए, रिसीवर के लिए, तो एच किसका, रिसीवर का। तो इसमें से हम कॉमन क्या ले सकते हैं, रूट अंडर टू are को कॉमन ले लिए। चलिए पहले वैल्यू डाल दे क्या, नहीं, चलिए यहाँ से हमको कॉमन आ जाएगा कितना, root under H T plus root under H R. Value put कर लेते हैं, two into six four, R की वैल्यू कितनी है, six four double zero, six four double zero kilometre, तो मीटर में मतलब ten to the power three into H T, ये हमारा sixty four, root under sixty four plus root under कितना है ये एट्टी वन, तो एट्टी वन इतना लिख दिया। अब इसको सॉल्व करना हमको, तो क्या कर सकते हैं, करके देख लेते हैं। सिक्स फोर डबल जीरो में से अठी अठी चौंसठ आठ अस्सी, इससे अस्सी बाहर आ गया, ठीक है, और टेन टू पावर थ्री में से टेन बाहर आ सकता है। थोड़ा सा कैलकुलेशन कीजिएगा, ये हमारा टू बच गया अंदर में, ओके, ये तो पूरा खत्म हो गया, यहाँ से कितना बच गया टेन, मतलब ट्वेंटी, और ये हो गया sixty four, eight into eight, okay, तो यहाँ हो जाएगा एट और नाइन्टी वन का एट्टी वन का ना, एट्टी वन का नाइन, ये हमारा कितना हो गया eight hundred into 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 seventeen into root under twenty metre. अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो आपका आ जाएगा sixty point eight two kilometre. ठीक है, सॉल्व करके देखिएगा आपको इतना आ जाएगा, सब कुछ यदि सही हमने भी डाला होगा तो। ओके, तो इजी क्वेश्चन है। अब उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा इसके लिए रेंज निकालने के लिए हमने इन दोनों को क्यों जोड़ा है, क्योंकि एक का रेंज तो ये बता दिया, दूसरे का रेंज ये बता दिया, तो दोनों मिला दिए तो पूरा पूरा रेंज पता चल गया हमको।
Thanks for watching. तो पसंद आया तो बाबू लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जम के पढ़िए, क्योंकि रिजल्ट बहुत बड़ी चीज़ होती है, चाहे कोई भी रिजल्ट हो, ओके, चाहे बोर्ड का रिजल्ट हो, किसी कंपटीशन का रिजल्ट हो, नीट का हो, जेई का हो, किसी भी चीज़ का रिजल्ट हो, रिजल्ट बहुत मायने रखता है। सब लोग रिजल्ट के लिए ही पढ़ते हैं। तो थोड़ा सा 20 दिन बचा हुआ है, थोड़ा सीरियसली सीरियसली वाला काम कीजिए। थैंक यू, फिर मिलते हैं।